का जो बजट आया है, इसमें प्रदेश के लिए कोई विजन नहीं है। जो इनके संकल्प पत्र है, उसकी स्कीमों का कोई लेना देना नहीं है। जो जनता से जो वादे किए हैं, वो कहीं धरातल पे नज़र नहीं आ रहे हैं। आज बड़ी उम्मीद थी कि डीजल पेट्रोल के अंदर जो वैट है वो कम होगा, क्योंकि इन लोगों ने बहुत बड़ी बड़ी बातें की थी, दावे किए थे, वादे किए थे कि हम जनता को वैट कम करके दिखाएँगे। तो आज ऐसा कुछ था नहीं, कोई विजन नहीं। ये बात मैं कहना चाहूँगा।
तो जो मुख्यमंत्री चिरंजीव योजना थी उसका नाम बदला गया तो आप उसके बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, मैं ये कह रहा हूँ, चिरंजीवी योजना का नाम बदल लो, हमें कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन चिरंजीवी योजना और आयुष्मान योजना में दिन रात का अंतर है। चिरंजीवी योजना पूरे प्रदेश को कवर करती है, आयुष्मान मात्र 55 लाख परिवारों को कवर करती है। आयुष्मान 5 लाख का बेनिफिट देती है, चिरंजीवी 25 लाख रुपए का कवर देती है। साथ ही ऑर्गन ट्रांसप्लांट के अंदर अनलिमिटेड पैसा भी उसके अंदर मिलता है अलग से।
जो सत्तर हजार नई भर्तियों की योजनाओं की बात हुई उसके बारे में क्या कहेंगे?
अच्छी बात है, पर कौन सी नई लेके आएँगे ये पता चलेगा अभी। इतनी तो हमारी भर्तियाँ हैं जो प्रक्रियाधीन है, उन्हीं की बात कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, ये अभी पता चलेगा।
जो पुरानी भर्तियाँ हैं उनको क्या अभी तक पूरा कंप्लीट करेंगे या फिर उनको रोक लगा के फिर वापस से नई?
अभी देखिए, राजीव गांधी युवा मित्र इन लोगों ने हटाए हैं। मेडिकल के लगभग बीस हज़ार से अधिक जो कर्मी हैं उनका चयन हो चुका है, सिर्फ उनको पोस्टिंग मिलनी है, सारे रिजल्ट आ चुके हैं, वो पोस्टिंग नहीं दे रहे हैं। इस प्रकार से बहुत सी भर्तियां हैं जो प्रक्रियाधीन है। ये उन्हीं की बात कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये तो जब बाद में बताएंगे तभी पता चलेगा।
जो कर्मचारी हैं गवर्नमेंट उनके बारे में क्या रहा है बजट के बारे में बजट में?
कुछ भी नहीं है, एक शब्द भी नहीं है। ओपीएस को रखेंगे या हटाएंगे यही नहीं बताया गया। हम कई बार क्वेश्चन भी लगा चुके हैं, विधानसभा में इस बात को उठाया है कि आप ओपीएस के बारे में कम से कम ये तो बता दो कि आप रखोगे या एनपीएस लेके आओगे, तो उस पर एक शब्द नहीं है कर्मचारियों के लिए पूरे बजट के अंदर। हम वो इनकी घोषणा थी कि हम 6000 से बढ़ाकर 12000 करेंगे, अब उसको 8000 किया गया है, तो वो तो एक जनता से धोखा ही है ना, किसानों से धोखा है।
तो अभी जो कर्ज है वो जैसे सिक्सटी सिक्स थाउजेंड करोड़ का वापस एक भार पड़ेगा इस साल तो अब क्या आने वाले पाँच सालों को कैसा देखेंगे आपकी कैसे?
तो ये तो यही लोग बताएं, ये कह रहे हैं हमने कर्जा ज़्यादा कर दिया, तो इनके समय में ढाई गुना कर्जा हो गया था, हमारे समय में सिर्फ डेढ़ गुना बढ़ा है। और अब ये जिस प्रकार से सड़सठ हज़ार करोड़ रुपए का लॉस इस एक इसके अंदर आएगा, तो फिर ये इस प्रकार से बढ़ते बढ़ता तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो ये तो एक तरफ तो हमारी बुराई कर रहे हैं, दूसरा खुद इस पर कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं।
दस साल के अंदर मोदी जी ने भी सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए देश के अंदर भी जो कर्जे लेने में, और यहाँ ही हमारे बजट पे उंगली उठा रहे हैं।
और जो पेपर लीक की बात हो रही थी कि क्या राजस्थान में ही पूरे पेपर लीक हो रहे थे और कहीं हो नहीं रहे, या क्या है मामला?
पेपर लीक की समस्या राजस्थान की तो है ही, साथ के साथ पूरे देश की समस्या है। हमने सबसे पहले पेपर लीक पे कानून बनाया, जिसके अंदर 10 वर्ष से लेकर आजीवन कारावास की सजा, 10 लाख से लेकर 10 करोड़ तक का जुर्माना, अपराधियों की संपत्ति का अटैच करना, और यही नहीं अगर कोई सरकारी कर्मचारी इसमें संलिप्त पाया जाता है उसको नौकरी से बर्खास्त, ये हमारा कानून था। अब भारत सरकार अब कानून लेके आई है जो कि हमारे कानून के मुकाबले में 10 परसेंट है। आज सिर्फ 10 साल तक की सजा है, 10 लाख तक का जुर्माना है। तो एक तरफ तो ये पेपर लीक का मुद्दा उठा रहे थे, तब आज ये चीज़ तो साबित होगी पेपर लीक सब जगह हो रहा था। भारत सरकार के पेपर लीक भी हो रहे थे, राजस्थान सरकार के भी हो रहे थे, या हरियाणा सरकार थी वहाँ भी थे, उत्तर प्रदेश में भी थे, मध्य प्रदेश में भी थे, सब जगह पेपर लीक था। तो एक समस्या पूरे देश की थी, लेकिन इन लोगों ने हमें इसके अंदर टारगेट किया, जनता को गुमराह किया कि ये सारी चीज़ें यहीं हो रही है राजस्थान में। आज जब कानून बन रहा है तब पता चल रहा है कि राजस्थान सबसे मजबूत कानून बनाने वाला पूरे देश के अंदर पहला राज्य बना था।
पूरे बजट को आप किस तरह से देखते हैं कि अगर आपको मार्क्स भी देने पड़े तो आप कितने मार्क्स देंगे?
मार्क्स तो जनता ही देगी, मैं तो क्या मार्क्स दूंगा। न तो कहीं किसान की बात है, ना युवा की बात है, न महिला की बात है, ना एससी की बात है, ना एसटी की बात है, ना आदिवासी की बात है, ना मध्यम वर्ग की बात है, ना व्यापारी की बात है। एक सिर्फ इस प्रकार से चित्रण किया गया है। पेंशन हमने ऑलरेडी कानून बना दिया, मिनिमम इनकम गारंटी एक्ट, उसके अंदर डेढ़ सौ रुपये बढ़ दी हर साल। रोजगार मेले लगाएंगे, हम पहले ही लगा रहे थे हर जिले के अंदर, अब ये प्रदेश और संभाग की बात कर रहे हैं। केजी से पीजी तक की शिक्षा फ्री करेंगे, ऑलरेडी फ्री है। तो ये कोई ऐसी नई बात तो इस बजट के अंदर है नहीं जो इसको नंबर दें।
धन्यवाद।